लोक आस्था का छठ महापर्व हिलसा शहर के सूर्य मंदिर तालाब सज धज कर हुआ तैयार। हिलसा नगर परिषद के द्वारा बेहतर व्यवस्था किया गया है। देखिए खास रिपोर्ट।
देख ही रहे हैं लाइट वाइट जैसा लगा हुआ है।
हिलसा का तालाब सबसे सुंदर है।
स्वच्छ पानी इस बार मिलेगा। जो इस तालाब पर कोई ध्यान नहीं दिए हैं।
बाहर रहने वाले लोग भी अपने घर आते हैं और छठ महापर्व करते हैं।
धनंजय कुमार और हमारे प्रशासन के द्वारा इतना बेहतरीन व्यवस्था इस बार किया गया है।
सुव्यवस्थित ढंग से किसी भी छठ व्रतियों के लिए सुचारू सुविधाएं सब कुछ उपलब्ध हमारे चेयरमैन धनंजय जी के द्वारा कराया गया है।
बेहतर व्यवस्था इस वर्ष भी किया गया है, उसके लिए भी पदाधिकारीगण को भी धन्यवाद हम देना चाहेंगे।
अभी देखिए मैंने उधर भी देखा वो एक ट्रैक बना हुआ है।
नगर परिषद से मेरी मांग रहेगी कि लगा दिया जाए झरना की तरफ।
के निमित्त जो सूर्य मंदिर की जो रौनक आप लोग तो देख ही रहे हैं, बहुत सुंदर लग रहा है, अच्छा लग रहा है।
लोक आस्था का छठ महापर्व पूरे देश में धूमधाम के साथ में मनाया जा रहा है। बता दें कि बाहर रहने वाले लोग भी अपने घर आते हैं और छठ महापर्व करते हैं। वैसे में चार दिवसीय छठ महापर्व नहाई खाई के साथ आज मंगलवार को शुरू हो गया है। इससे पूर्व इस इलाके के लोग फतुहा के त्रिवेणी घाट पर जाकर स्नान किए हैं, उसके बाद घर में आए हैं और नहाई खाई का खाना बनाए हैं, लोगों को आसपास को भी खिलाने का काम किए हैं। वैसे में बता दें कि नालंदा जिला की बात करें तो नालंदा जिला में अंगारी बड़गाम और तीसरा हिलसा शहर के सूर्य मंदिर तालाब जो कि नालंदा जिला में भव्य तरीके से मनाया जाता है। वैसे में हिलसा नगर परिषद के द्वारा शहर के सूर्य मंदिर तालाब की साफ सफाई किया गया है, रंग रोगन कराया गया है एवं बेहतरीन ढंग से सजाया गया है। यहाँ पर छठव्रतियों को किसी प्रकार की कोई परेशानी ना हो, जिसको लेकर यहाँ पर कपड़ा बदलने के लिए चेंजिंग रूम की व्यवस्था किया गया है और यहाँ पर पूरी तरह से हिलसा थाना के पुलिस मुस्तैद रहेगी। यहाँ पर किसी प्रकार के कोई अनहोनी ना हो, जिसको लेकर सीसीटीवी भी लगाया जाएगा और यहाँ पर मॉनिटरिंग स्थल भी बनाया जाएगा, जहाँ हिलसा का अनुमंडल पदाधिकारी प्रवीण कुमार, हिलसा के डीएसपी सुमित कुमार एवं हिलसा के अंचलाधिकारी, हिलसा के बीडीओ एवं अन्य पदाधिकारीगण यहाँ सूर्य मंदिर तालाब का मॉनिटरिंग करते रहेंगे। खासकर हिलसा नगर परिषद के कार्यपालक पदाधिकारी एवं हिलसा नगर परिषद के मुख्य पार्षद धनंजय कुमार। आप इस तस्वीर के माध्यम से देख सकते हैं कि हिलसा शहर के सूर्य मंदिर तालाब जो कि सज धज कर तैयार हो गया है, अच्छी तरीके से रंग रोगन कराया गया है और यहाँ के उत्तरी दिशा में कई प्रकार के खेल खिलौने के अलावे झूले भी लगाए गए हैं। काफ़ी बेहतरीन ढंग से यहाँ पर बनाया गया है। यहाँ पर स्थानीय लोग हैं, जानेंगे कि नहाई खाए यानी छठ पर्व के पहले दिन क्या स्थिति है, लोगों से जानते हैं। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं अश्वनी सर, क्या कहेंगे सर?
छठ महापर्व हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा एक पौराणिक कथा भी है इसकी, और हम लोग बहुत ही धर्म निष्ठा से इस त्यौहार को मनाते हैं। और ख़ास करके हिलसा के लिए बहुत ही ये गर्व की बात है कि हमारे चेयरमैन मिस्टर धनंजय कुमार और हमारे प्रशासन के द्वारा इतना बेहतरीन व्यवस्था इस बार किया गया है, जिससे किसी भी छठ व्रती माताओं को कभी भी किसी प्रकार का कोई प्रॉब्लम नहीं होने जा रहा है। और इस पर हम ये कहना चाह रहे हैं कि ये हिंदू समाज के लिए ऐसा त्यौहार है जिसमें उगते सूरज और डूबते सूरज दोनों की आराधना की जाती है। इसलिए जो भी हिलसा वासीगण हैं, उनका हिलसा जो ये सूर्य मंदिर तालाब है, उन ज़रूर से ज़रूर आएँ और यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा भव्य व्यवस्था किया गया है लोगों के लिए। धन्यवाद।
ये आरपीएस स्कूल के निर्देशक थे, अब एपीएस स्कूल के निर्देशक पवन सर हैं, क्या कहेंगे?
नमस्कार। सबसे पहले मैं बता दूं कि हिंदू समाज का सबसे धार्मिक, स्वच्छ एवं खुशी भरा त्यौहार छठ पर्व, जो हिलसा के सूर्य मंदिर तालाब पे सुव्यवस्थित ढंग से किसी भी छठ व्रतियों के लिए सुचारू सुविधाएं सब कुछ उपलब्ध हमारे चेयरमैन धनंजय जी के द्वारा कराया गया है। हम।
कमता पंचायत के पंचायत समिति सदस्य के प्रतिनिधि गुड्डू रंगीला जी हैं, क्या कहेंगे सूर्य मंदिर तालाब के जो तैयारियां किया गया छठ पर्व को लेकर?
सबसे पहले छठ की शुभकामनाएं सभी छठी व्रत एवं हिलसा वासियों को छठ की शुभकामनाएं देंगे। और जहाँ तक बात रही हिलसा सूर्य मंदिर तालाब के, तो ये ऐतिहासिक सूर्य मंदिर तालाब है, हिलसा का धरोहर है। यहाँ पर पौराणिक कहावत है कि यहाँ पर जो भी छठ करते हैं, छठ व्रती जो मन से मांग मंगत जो मांगते हैं वो पूरी होती है। और यहाँ की जो इस बार जो देख रहे हैं यहाँ का व्यवस्था, साफ सफाई और तालाब में पानी का जो है स्वच्छ पानी इस बार मिलेगा। और ये हम धनंजय जी को धन्यवाद देते हैं, हमारे भाई हैं हिलसा के नगर अध्यक्ष धनंजय कुमार, उनको हम बहुत बहुत बधाई देते हैं। आप अग्रसर आगे बढ़ते रहें और हिलसा का विकास करते रहें। बहुतों लोग अनाप शनाप बोलते हैं, लेकिन तारीफ़ करने लायक आपका काम है, क्योंकि अभी तक हिलसा में कई विधान ने अथी हिलसा का नगर अध्यक्ष बने हैं जो इस तालाब पर कोई ध्यान नहीं दिए हैं, लेकिन आपके बनने के बाद इस सूर्य मंदिर तालाब पर अनेकों तरह की व्यवस्था सुविधाएं आपने दी है। आपको बहुत बहुत दिल से आभार धनंजय जी।
छठ पर्व को लेकर क्या तैयारियां किया गया?
छठ पर्व के अवसर पर हिलसा नगर परिषद की ओर से वर्तमान अध्यक्ष बहुत बेहतरीन व्यवस्था किए हैं, उनको धन्यवाद हम देना चाहते हैं। और नगर परिषद के पदाधिकारीगण भी तन मन से जितना व्यवस्था किए हैं, हर साल की भांति बेहतर व्यवस्था इस वर्ष भी किया गया है, उसके लिए भी पदाधिकारीगण को भी धन्यवाद हम देना चाहेंगे। और आम जनता के सहयोग से जो नगर परिषद के इर्द गिर्द में जितने भी सफाई किया गया है, इसके लिए भी धन्यवाद के पात्र हैं जनतागण। और यहाँ के वर्तमान विधायक जो भी व्यवस्था में सहयोग किए हैं, उनका भी धन्यवाद हम देना चाहेंगे। और यहाँ पर हर साल के भांति इस वर्ष जो तालाब के दक्षिण तरफ जो बहुत कचरा रहता था, उसको सफाई करते हुए निर्माण जो ईंट सोलिंग का किया गया है, उसके लिए भी आम जनता में काफ़ी हर्षोल्लास है। इसके लिए धनंजय कुमार को, जो नगर परिषद अध्यक्ष अभी वर्तमान में हैं, उनको पूरे आम जनता तहे दिल से शुभकामना करती है। और इसी तरह से उनके कार्योकलाप को देखते हुए जितने सराहनीय कार्य है, उसको बेहतर जनता समझ रही है। आगे अगला भविष्य उनका और उज्जवल हो, इसके लिए छठी माई से हम लोग भी शुभकामना करें।
तो नए सीढ़ी का जो नवनिर्माण हुआ है ये बहुत अच्छा है। मतलब कि जो आएँगे श्रद्धालु लोग उनको सुविधा होगी पूजा वूजा करने में। और जो अब देख ही रहे हैं लाइट वाइट जैसा लगा हुआ है पर
अभी जिस जगह खड़े हैं काफ़ी झुलुआ वगैरह भी लगाया गया है, नए नए दुकान भी लगाया गया है, अस्थायी दुकानें रहेगी।
हाँ ये हाँ। हाँ ये है और ऊपर से ये सारे जो जो विश्राम स्थल वगैरह है जो चेंजिंग रूम वगैरह है ये सब अच्छा चीज़ है जो हो रहा है जो अच्छा बन रहा है सब।
इस वक्त और भी लोग हैं, क्या कहेंगे बताइए।
किस बारे में?
जो सूर्य मंदिर तालाब है, नालंदा जिला में तीन तालाब कहा जाता है महत्वपूर्ण है, बड़गाम, औंगारी और हिलसा, क्या कहेंगे आप?
हाँ हाँ। हिलसा का तालाब सबसे सुंदर है सजावट के मामले में।
सजावट के मामले में बेहतर है और भी इसका व्यवस्था
बेहतर है। व्यवस्था अच्छा है।
हर साल की बात ही नगर परिषद अच्छा कर रहा है, लेकिन एक चीज़ हमें इसमें कमी नज़र आ रही है कि जहाँ पूरा घाट है उसमें अभी यहाँ पे तीन मोटर का व्यवस्था है, उसमें पाइप लगा दिया जाए तो चारों पट्टी बच्चों को नहाने के लिए और जो अर्घ सुबह देते हैं उसमें नहाने के लिए अच्छा हो जाता है। ये नगर परिषद से मेरी मांग रहेगी कि लगा दिया जाए झरना की तरफ।
को लेकर तैयारियां किया गया है हिलसा नगर परिषद के द्वारा, कैसा
तैयारी तो नगर परिषद के द्वारा बहुत ही अच्छी की गई है। अभी देखिए मैंने उधर भी देखा वो एक ट्रैक बना हुआ है जो कि देख रहे हैं कि श्रद्धालु लोग जो आएँगे वहाँ पे विश्राम कर सकते हैं।
इस बार इस बार सीढ़ियों जो नया नर्म सीढ़ी है वहाँ भी लगाया गया है लाइट वगैरह सारा व्यवस्था किया।
हाँ। हाँ वो मैंने देखा उस साइड बना है और पाथ जो है वहाँ से यहाँ तक बना है।
क्या कहेंगे शहर के सूर्य मंदिर तालाब को लेकर?
लोक आस्था का जो पर्व है और इतना भव्य कार्यक्रम के निमित्त जो सूर्य मंदिर की जो रौनक आप लोग तो देख ही रहे हैं, बहुत सुंदर लग रहा है, अच्छा लग रहा है।
ऋषु पटेल हैं छात्र नेता जी, क्या कहेंगे?
हाँ हर साल की भांति मतलब अच्छा ही नगर परिषद।
सोचिए।